नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल चारु चौधरी में आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षर चार बुक का नाम है नूतन गुंजन हिंदी पार्ट माला है ये तो हम इसका पहला जो पार्ट है उससे स्टार्ट करेंगे उसका फुल एक्स्प्लेनेशन जो अब हम भारत के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएंगे आए सो तूफान सामने रोक न हमको पाएंगे तो देखिए इस पार्ट में जैसे पार्ट का नाम है भारत के बच्चे तो यहाँ पर बात हो रही है कि भारत के बच्चे जो हैं वो सिर्फ आगे बढ़ना जानते हैं वो आगे ही बढ़ेंगे चाहे कितने भी तूफान आ जाएं तूफान से यहांपे तादपरी है चाहे कितनी भी बाधाएं आ जाएं वो हमें नहीं रोक तक पायेंगे कि एसका अर्थ ये है कि हमें चोटा मोटा मत मानों क्योंकि हम दिखते चोटे से हैं इसका मतलब यह नहीं है कि हम चोटे चोटे हमारा जो साहस है वो बहुत बड़ों से भी ज़्यादा है इसका तातपरी ये है कि हम साहस के बुतले हैं मतलब हम दिखने में बले छोटे हैं परंतु साहस जो है हम में भरपूर मात्रा में भरा हुआ है दिल के हैं मजबूत बड़े हम तन के लगते दुबले हैं इसका अर्थ है कि दिल के हैं मजबूत हमारा जो दिल है हमारा जो रहदय है वो बहुत ही मजबूत है बले ही हम दिखने में तन यानि शरीर से हम बले ही दुबले लगते हो परन्तु हमारा मन जो है वो बहुत मजबूत है मन से तातपरी ये हो गया कि हम जो ठान लेते हैं वो हम करके ही रहते हैं हमारा जो मन है वो बहुत मजबूत है जो हमसे टकर लेगा हम उसको सबक सिखाएंगे हमें न समझो छोटे हमें काम बड़े करने वाले तो जो हमसे टकर लेगा मतलब पंगा लेगा अगर हमसे कोई आके टकराया या हमारे लिए कोई रोडा बना हमारे लिए कोई बाधा बना तो हम उसको सबक सिखाएंगे हमें न समझो छोटे हमको छोटा मत समझो क्योंकि हम काम जो है वो बहुत बड़ा करने वाले हैं अब देखिए next page जो है वो हम समझेंगे उसका अर्थ क्या है बड़ी बड़ी बाधाओं से भी तनिक नहें डरने वाले चटानों को तोड़ फोड़ कर राहे नहीं बनाएंगे तो देखिए इसमें जो कहा जा रहा है कि बड़ी बड़ी बाधाओं से भी बड़ी बाधाओं मतलब कितनी भी बाधाओं आजाएं तनिक ना मतलब हम जरासा भी नहें डरने वाले हैं चाहे कैसी भी बाधाओं आजाएं चटानों को तोड़ फोड़ कर राहे नहीं मतलब चट्टानों को तोड़फोड कर मतलब कितनी भी बाध्णाइं आएंगी हम उनसब को हटाके एक नई रहा बनाएंगे. अब देखिए चटानों को तोड़ फोड़ कर यहाँ पे इसलिए लिया हुआ है क्योंकि कई बार आपने देखा होगा पहाड, परवत, चटाने यह सब होती है और हमको अगर वहाँ पे रोड बनानी होती है तो वो सारी जो चटाने हैं उनको हटा के फिर रोड बनाई जाती ह इसी तरीके से जो भारत के बच्चे हैं, वो क्या करेंगे सभी बाधाओं को हटा कर अपने लिए एक नई ही दिशा की खोच करेंगे हमें न समझो यूही हमें भारत माता की आशा सब कुछ नच्छावर कर मा की पून करेंगे अभिलाशा अब कहा जा रहा है कि हमें न समझो यूही हमको ऐसे ही हलके में मतलो हम भारत माता की आशा हैं, सब कुछ नच्छावर कर मा की अगर हमारा जो भी है चाहेतन, मन, धन, सब कुछ हम नच्छावर कर देंगे और मा की जो अभिलाशा है वो हम पूरी करेंगे, यहाँ पे मा से ताथ पर यह है भारत मता गिरे आज हैं जो समाज में उपर उठाएंगे, हम भारत के बच्चे हैं बस आगे बढ़ते जाएंगे अब देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि गिरे कौन हैं, समाज में कौन गिराएंगे, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि जैसे रिश्वत लेते हैं और भ्रष्टाचार करते हैं, तो बहुत सारी चीजें जो हमारे समाज में गलत हो रही हैं उनको क्या करेंगे, उनको उपर उठाएंगे, मतलब उन सब समस्याओं को दूर करेंगे, वो जो लोग काम करते हैं, उनको सुधारेंगे हम भारत के बच्चे हैं, भारत के बच्चे हैं, हम सिर्फ आगे बढ़ते जाएंगे तो बहुती अच्छी सी कवीटा है जो की लिखी है विश्वनाथ गुप्त ने अब हम देख लेते हैं इसके कॉशन आंसर तो देखे पहला मौकी कॉशन यह है कि भारत के बच्चों को कौन नहीं रोक पाएगा तो भारत के बच्चों को कौन नहीं रोक पाएगा बताईए आप तो मैं आपको यहाँ पर कविता से ही बता देती हूँ कि 100 तूफान यहाँ पर देखिए आये 100 तूफान सामने रोक नहम को पाएगे तो यहाँ पर सही उतर होगा भायत के बच्चों को सो तूफान भी नहीं रोक पाएंगे शरीर से दुबले होने पर भी बच्चों में किसकी कमी नहीं है देखिए ये भी आपको इस पार्ट में मिल जाएगा यहां पे लिखा हुआ है कि तनके दिल के हैं मजबूत बड़े हम तनके लगते दुबले हैं तो यहां पे आपने देख लिया कोशन भी यही पूचा है शरीर से दुबले होने पर भी बच्चे जो हैं उनमें दिल के मजबूत मतला आत्मविश्वास की कमी नहीं है चटाने किसकी प्रतीक हैं चटाने जो हैं वो पाधाओं की प्रतीक हैं अब भारत के बच्चों के कोई दो गुण बताने हैं आपको देखिए एक तो इनमें इतना साहस है और दूसरा बताईए यहाँ पर देखिए आप खुदी एक तो वो दिल के जो हैं वो बहुत मजबूत हैं और दूसरा बहुत साहसी है अब अगला कोईशन है कि बच्चे नई रहा कैसे बनाएंगे तो वो क्या करेंगे चटानों को तोड़ फोड़ कर अर्था जितनी भी बादाएं हैं उनको हटा के नई रहा बनाएंगे भारत मा की अभिलाशा कैसे पूरी की जा सकती है तो सब कुछ नच्छावर करके मा के लिए सब कुछ नच्छावर चाहे तन हो मन हो धन हो सब कुछ नच्छावर करके भारत मा की अभिलाशा पूरी की जा सकती है बच्चे कैसे लोगों की मदद करना चाहते हैं? जो समाज में गिर गए हैं उन लोगों की वो मदद करना चाहते है, उन्हें उपर उठाना चाहते हैं अब देखिए यहाँ पे इन पंक्तियों का आपको अर्थ मैं अल्लडी बता चुकी हूँ बड़ी-बड़ी बाधाओं से भी नई ड़ने वाले हैं अब देश की जागरुक नागरिकों में कौन-कौन से गुण होने चाहिए वो सहासी होने चाहिए कितनी भी बाधाओं आजाएं वो घबराने नहीं चाहिएं तो ये सारी चीजे जो हैं वो सोचकर आपको लिखनी है देखिए अब यहाँ पे ये बच्चे ने गलत लिखा है मैं आपको सही बताती हूँ तूफान का जो है वो है आंधी जंजा दूसरा है राह मार गया रास्ता साहस जो है हिम्मत या होसला अभिलाशा इच्छा चाहा और काम का है कारिक कर्म वर्ण विच्छेद वो आप करिएगा अब आगे देखिए यहाँ पे संग्या जो है उन पे आपको टिक लगाना है तो उम्मीद करती हूँ यह वीडियो जो है आपको पसंद आई होगी यहाँ पे हमने पूरा जो पार्ट है वो कवर करने की कोशिश किये इस वीडियो में प्लीज आप मुझे लिखके बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसी लगी इसी तरीके की वीडियो जो है हर क्लास की हम लेके आ सकते हैं तो बाट था भारत के बच्चे पूरा यहां पे आपको एक्स्प्लेइन किया है और कोई पार्ट आप चाहते हैं एक्स्प्लेइन करवाना तो वो भी मैं आपके लिए कर दूंगी वीडियो को वाच करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद अगर आप